हेलो दोस्तों, Vishisht Shorthand चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्लीज़ चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि नई नई डिक्टेशन आप सभी तक जल्दी जल्दी पहुंच सकें और जल्दी से जल्दी आप सिलेक्शन पा सकें।
स्टार्ट। देश के सबसे बड़े संसाधनों में वनों का नंबर सबसे आगे है, होना भी चाहिए, क्योंकि अगर वन सुरक्षित होंगे तो हवा, मिट्टी, पानी जैसे महत्वपूर्ण साधन महफूज रह सकेंगे। इस संपदा का मूल्य मात्र भौतिक आकलन से संभव नहीं, बल्कि हमारी आस्था, शिक्षा और सभ्यता का केंद्र जंगल ही रहे हैं। और यही कारण है कि हमारे शास्त्रों में हमेशा वनों का उल्लेख मिलता है। लेकिन ऐसा लगता है कि वनों के प्रति हमारी संवेदनशीलता धीरे धीरे खत्म होती जा रही है। देखा जाता है कि वनस वनवासियों अथवा गाँव का वनों से सीधा रिश्ता रहा है, इसीलिए वे वनों और वन्य प्राणियों के प्रति संवेदनशील रहे हैं। पिछले दशकों में वनों के प्रबंधन पर हमारी चिंता खोखली इसलिए थी कि हमें दूसरे विकास की चुनौतियों का सामना करना था। इसी चक्कर में वनों का ह्रास भी हुआ। विकास के कारण हमारे द्वारा अपनी प्राथमिकता में नीचे रख दिया गया। हिमालय चिपको आंदोलन के उदय ने नीतिकारों को झकझोर दिया और तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी सरकार ने ऐतिहासिक फैसला लेकर 1980 का वन संरक्षण अधिनियम बना डाला। इस कानून को दुनिया भर में इसे देश का ऐतिहासिक अनोखा निर्णय माना गया, जिसमें वन भूमि को किसी भी अन्य उपयोग से वंचित कर दिया गया। अधिनियम के अनुसार वनों की हालात का लगातार कई माध्यमों से जायजा लिया जाता रहा है। मुख्य दायित्व भारतीय वन सर्वेक्षण का होता है, जो वनों की हालात, वन अग्नि आदि पर अपनी सालाना रपट बनाता रहा है। वन एवं पर्यावरण मंत्रालय की ताज़ा रपट बताती है कि देश के वन क्षेत्रफल में 360 वर्ग किलोमीटर में कमी आई है। साफ जाहिर है कि घटते वनों का मुद्दा राष्ट्रीय बहस से गायब है, क्योंकि जो वनों के अभाव में मिट रहे हैं उनकी आवाज़ घुट रही है। पर घटते वनों के प्रकोप से हम भी बचने वाले नहीं हैं। पुराने ज़माने में कुएँ तालाब हर दूरी पर हुआ करते थे। वन और चरागाह हुआ करते थे। बाग बगीचे घरों के करीब हुआ करते थे। पशुओं से माहौल आनंदित और प्रकृति में रहता था। आज ऐसा लगता है कि उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूरब से लेकर पश्चिम तक आज कुदरती जंगलों का अत्यधिक दोहन हो रहा है। हम जानते हैं कि हिमालय भूकंप क्षेत्र के तहत माना जाता है। प्राकृतिक संरक्षण कर सभी जीव जंतु सुरक्षित रह सकते हैं। भारत, पाकिस्तान, नेपाल और चीन द्वारा हिमालय को संरक्षित क्षेत्र घोषित करना चाहिए। स्टॉप।